अपने फादर की मर जाने की खबर मिलने के बाद बेटा उन्हें मिलने के लिए जाता है तब उसे पता चलता है कि उसके आसपास के सब लोग suspicious है यह पुरा गाव का गाव ही suspicious है अब उसे लगने लगता है कि यह murder है क्या murder mystery solve कर पाएगा यही इस movie का प्रिमाईस है आज की movie moss य उनके नाम confusing हो सकते है movie start होती है और हमें Hank दिखाए जाता है यह एक direct होता है एक बड़े influential आदमी के साथ एक चर्च पर आया हुआ है यह influential आदमी एक आदमी के बारे में Hank को बता रहा होता है जिस आदमी के बारे में बात करती है इसका नाम होता है Walter Walter इस church में सब लोग को शि Hank इस situation को handle करे इसलिए उसने Hank को बुलवाया होता है Hank भी एक corrupt police officer होता है अगर कुछ पैसे मिलके या land मिलके तो यह काम कर सकता है यह directly Walter को jail में डाल सकता है और ऐसा ही होता है Hank Walter को questioning के लिए बुला लेता है और इसके बाद उससे jail में डाल देता है यह judge owner Hank से बात कर रहा होता ह वो गहता है कि Walter बहुत ही influential है जो भी लोग उससे connect हो जाते है यह सब उसके गुनगाने गाने लग जाते है तो लोगों से कुछ भी करवा सकता है यह जो judge owner है यह भी इससे intimidated होता है Hank उसे बोलता है कि जल से जल इस prison में ही मैं उससे मरवा दूँगा अब हमें दिखता है कि Walter क कोई आदमी मारने के लिए आता है उस पर चाकु चलाता है पर Walter चूब भी नहीं करता बहुत सारे लोग इसे मारने कोशिश करते है पर कोई भी इससे मार नहीं पाता जब हैंग इससे बूचता है कि क्यों यह काम यह नहीं कर पा रहे है तो यह सब कहते है कि हम यह काम नहीं कर सकते, वो भी अब Walter से influenced हो चुके, Walter को मारना इन्हें पाप लग रहा है, अब Hank चिट जाता है, और Walter को integration के लिए बुलाता है, वो कहता है कि तुम लोगों को भढ़का रहे हो, यह तुम कैसे कर लेते हो, Walter कहता है यह सब realization उन्हें खुच से होती है हैंग उस पर बहुत ही चिट गया होता है Walter हैंग को कहता है, यह तुम मेरे लिए कुछ काम कर सकते हो, हैंग कहता है यह तुमारी कटपुटली नहीं हो, जो तुम जो कहोगे, वो मैं कर दूँगा Walter फिर भी उसका जो काम होता है, यह हैंग को अब इन्हें पनिश करना है, इस लड़की के पास जो बाइबर होती है, इससे इन सब लोगों के पता नाम पता चल जाता है, हैंग फिर इन सब लोगों को बहुत ही पनिश करता है, Walter की पनिश्मेंट में एक जस्टिस हैंग को इंप्रेस्ट हो चुका है, हैंग को भी इसने इंफ्लेंस कर दिया था, और इसने रियलाइज भी नहीं किया था, आप मैं दिखता है कि हैंग वाल्टर से मिलने के लिए आता है, हैंग वाल्टर से कहता है, कि मैं पावर से लोगों को इंफ्लेंस करता हो, उनकी मर्जी नहीं होती, फिर जबरदस्ति में उनसे काम करवाता हो, पर तुम्हारा वैसा नहीं है, तुम लोगों को जीत सकते हो, तुम्हें जो भी चाहिए, वो सब तुम पास सकते हो, जैसा हमने देखा है, कि हैंक के करप्ट ओफिसर है, इसे लैंड एटना वेगरा सब कुछ बहुत ही पसंद है, अगर वाल्डर के साथ काम करेगा, तो वाल्डर लोगों को हैंडल करेगा, और हैंक सब कुछ जमीन वेगरा ले लेगा, हैंक को जब वाल्डर को अपने टीम में सामिल करना होता है, तो हैंक उसे कहता है, तुम लोगों को बहुत सारे साल अब गुजर चुका है यह में दिखता है हैंक अपने आदमियों के साथ वॉल्टर के आ जाता है और वॉल्टर अब बुढ़ा हो चुका था इसलिए वो मर चुका है इसके बाद नेकसिन में हम जॉन को देखते है जॉन को डिवास हो चुका है और उसकी नोकरी भी चली गई है जॉन के उपर एक केस लगी थी उसका जो प्रोस्टिक्योटर था उसका नाम था माईक माईक ने जबरदस्ती चार्जेस उस पर लगाये थे उसे सिर्फ एक केस निप्टाना था जॉन जब माई से बात करने गया तो माईक ने जो सब बोला उसका सब रेकॉर्ड जॉन ने कर लिया यह रेकॉर्ड माईक के सूपरियर को जॉन दे कर चला गया इसी वज़े से माईक की अब बदली हो चुकी है यह दोनों एक दूसरे से बात कर रहे होते है एक दुसरे को बहुत ही हेट करते है जॉन की वाइफ उसे छोड़ कर चली गई है और उसका जॉब नहीं है तो माईक उसे चीडाता है और जॉन माईक को चीडाता है कि गाउ में तुम्हारी बदली हो चुकी है यह कॉल यही कतम हो जाता है अब में दिखता है कि जॉन जो है यह एक्चुर में Walter का बेटा है Walter मर चुका है तो इस गाव में वह आ जाता है वो आकर अब हैंग को मिलता है इस गाव में Walter और हैंग रहते थे इस गाव का हैंग अब चीव बन चुका है यह बहुत ही influential है जॉन अपनी फादर की डेट बॉड़ी देखता है और फिर खाना खानी के लिए नीचे आ जाता है अब वो हैंक के साथ खाना खा रहा होता है हैंक के साथ और तीन लोग होते है यह वही कईदी है जिनको सुधार नहीं कोशिश कर रहे थे अब यह सब भी मिडल एज्ट हो चुके है जब यह सब खाना खा रहे थे तो वॉल्टर मर चुका है तो वहाँ पुलिस ओफिसर आयो होते है वॉल्टर की डेट के बारे में जादा इन्वेस्टेकिशन नहीं करने वाले यह बुढ़ा हो चुका था तो इसी वज़े से मरा है यह वो जॉन को कहते है जॉन बोलता है कि तुम्हें आटो उसी वेगर है यह सब चीज़े करनी चाहिए पर यह मना कर रहे होते है हैंग को लगता है कि जॉन इसे जाने नहीं देने वाला तो हैंग influential है इसलिए officer को कहता है कि तुम सब अब check up कर लो डॉक्टर को कल बुलवाया जाता है डॉक्टर सब चानपिन करता है तो conclusion देता है कि एक natural date थी हैंग अब John से बाती करता है वो कहता है कि तुम इस सब चीज़े करकर हम सब लोहों को uncomfortable महसुस करा रहे हो यहां कुछ भी गड़बड नहीं हुई है जान को अभी भी लगता है कि हां कुछ ना कुछ तो गड़बड है इसलिए अब वो कुछ दिन इस गाव में रुकना चाता है हैंग के अंडर एक कैदी था इसका नाम है भोला तो भोला यह news आकर हैंग को कहता है इनके लिए problem हो सकती है पर फिर भी हैंग इसके लिए place दे देता है यह भोला जान को कहता है कि तुम यहां आफ रुकने वाले हो पर फिर भी तुम इस गाव को disturb कर सकते हो इस गाव में कोई भी changes हुए तो इस गाव को इस डिस्टब कर सकते है जॉन को कुछ ये समझ में नहाता जॉन एक स्टोर में रह रहा होता है वहाँ पर एक लड़की होती है जुसका नाम होता है जेन ये इस स्टोर को समालती है और इस स्टोर के पीछे ही जॉन रहा होता है राद में जॉन देखता है कि जो सब prisoners थे ये इस लड़की के पास आते है अब इससे पैदा चलता है कि ये सब राद में चलता है इसी वज़े से भोला उसे कह रहा था कि कोई भी changes गाव में होए तो उसे disturb कर सकते है जॉन घर की मरम्मत करने के लिए कुछ सामान लेता है इंटरनेट कैफे पर जाता है ये सब जब चीजे हो रही होती है ये सब हैंक को पता चलती रहती है अब जॉन ज़्यादा ही इंटरफेर कर रहा है तो हैंक उसे राद में डिनर के लिए बुलाता है उसे वह कहता है कि जाने से पहले यह तुम्हारा अच्छा सा डिनर है जॉन कहता है पर मैं यहाँ से जाने वाला नहीं यह सब इस वर बहुत ही चिट जाते हैं यह सब उसे समझा रहे होते हैं कि तुम यहाँ नहीं रह सकते हैं City का life और गाओ का life अलग-अलग है तुम यहाँ क्या करोगे, तुम कैसे रहोगे John कहता है कि father की land है वहाँ में खिती कर सकता हो उसका decision पक्का होता है और उसे कोई भी change नहीं कर पा रहा तो Hank कहता है कि ठीक है तुम यहाँ रहना है, तुम रह सकते हो इसके बाद राद में हम देखते है यह John Mike को call करते है Mike prosecutor ही है, John उसे कहते है कि मेरे father मर चुके है उनके नाम पर बहुत सा रिलाइन थी पर अब वोज सब transfer हो चुकी है यह सब Hank के नाम पर transfer हो चुकी होती है John को जो सब लग रहा है, यह वो Mike को कहते है इन दोनों में दुश्मनी होती है पर फिर भी Mike prosecutor है तो इसके बारे हो कुछ कर सकता है John जब Mike से बात कर रहा होता है तब हमें दिखता है कि Hank का एक आदमी उसके घर के नीचे आ जाता है उसके basement से कुछ चीजे निकाल कर वो ले जा रहा होता है John जब देखने के लिए जाता है तब होसे कुछ भी नहीं मिलता basement से सब documents अगरा लेकर Hank आदमी वहाँ से निकल जाता है अब John की problem यह है कि John को पता है कि हाँ कुछ तो गढ़बड है पर उसके पास सबूत वगरा कुछ भी नहीं है उसके घर में कोई आ सकता है इसलिए एक motion sensor lights हो लगाता है इसके बाद वो कुछ trick करने के लिए Hank के पास आता है John हैं से कहता है मेरे father के documents देख रहाता है उस documents में अगर उन पर कुछ debit वेगरा हो तो मैं चुकती कर सकता हो इस document को लेकर मुझे आपकी help चाहिए यह documents मुझे उनके घर में मिले थे हमें बता है कि Hank का आदमी ही Walder के घर पर documents लेने के लिए गया था अब John ने कहा है कि documents अभी भी पाहा है तो Hank अब चिंदित हो जाता है यह सब John का plan होता है Hank का आदमी राद में उस घर में आ जाता है John जगा ही हो आता है और वो उसे spot कर लेता है John अब अच्छी से basement की तलाश लेता है इस basement में उसे एक underground tunnel मिलता है इस tunnel से वो आगे जाता है तो Hank के एक आदमी का घर पर वो पहुच जाता है यहाँ पर Hank और उसका आदमी यह दोनों बात यह कर रहे होते है Hank का आदमी Hank को John सब को जो विलेज में कर रहा है इस सब की रिपोर्ट दे रहा होता है यह सब John सुन लेता है John अब फिर से basement में आ जाता है वो आने के बाद उसे एक tape recorder मिलता है इसमें उन कईदियों की गवाई होती है जो अब Hank के साथ रह रहे है इसमें से एक जो होता है उसने साथ लोग को जिन्दा जला दिया होता है और इसमें एक आदमी ने murder किया होता है Hank ने इन दोनों को deal दी थी यह सब अब जाकर विलेज में रहने वाले है Walter को Hank के plan के बार में कुछ भी पता नहीं था Hank जैसा कह रहा है यह सब करने के लिए Walter ready था अब हैं फिर से present दिखाय जाता है और Mike अब सब investigation Hank की कर रहा है अब इसे पता जलता है कि Hank के नाम पर 23 millions की land है यह जो land थी यह सब Walter ने Hank के नाम पर की थी अब Mike को भी suspicious आता है और अच्छे से आप वो investigation करने के लिए लग जाता है अब next दिन आता है जॉन को tunnel मिला है तो tunnel जिस room में जाता है उस room में वो पहुच जाता है यह Hank के आदमी का room होता है यहाँ उसे कुछ paper work मिल सके कुछ evidence मिल सके इसके लिए वो ढून रहाता है तभी वह Hank का आतमी आ जाता है इसके पास आता है और इसके कंदे पर सर रखता है यह कहता है कि तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे फादर को हमने मारा है अभी क्या अभी तुम यहाँ से निकल जाओ जौन यहाँ से जाने ही रहा होता तो एक कील लेता है और वो जौन के पेट में डाल देता है जौन बहुत injured हो जाता है इसे मारने के लिए और एक बार एक कील उसके पेट में गुसाता है जौन नीचे गिर जाता है Hank का आदमी एक X लेता है उसे अब वो मारने वाला होता है तब जौन वहाँ से भागने लग जाता है यह भागते भागते जंगल में आ जाता है जंगल में एक Deep Valley होती है इस Valley के पास ये दोनों आ जाते है अब जौन के पास कहीवी जाने का कोई भी वे नहीं है अब हैंग का आदमी उसके पास आता है उसे मारने वाला होता है तो जॉन उससे fight करता है और इस valley में हैंग का आदमी गिर जाता है और मर जाता है Hank भोला के साथ होता है और उसके आदमियों को ढूंड रहाता है ढूंटे ढूंटे जंगल में आता है और उसके आदमी की बौडी मिल जाती है John को जख्कम होई थी वो हाइड कर देता है Hank को अब बौडी मिली है उसके पास हो आ जाता है जॉन कहता है कि मैं घुम रहा था और मुझे कुछ आवाज सुनाए दी हैंग को शक जाता है ये माइक ने ये किया होगा जॉन एक लिए हैंग के आदमी के घर पर पहुच जाता है वहाँ पर उसका बलर्ड वेकरा पड़ा हुआ है ये सब वो क्लीन करता है हैंग भी यहाँ इससे पहले कि वह जॉन को स्पॉट कर सके जॉन टनल में कुछ जाता है और अपने घर पहुच जाता है अब नेक सिन में हमें दिखता है कि जॉन माइक को कॉल लगाता है उसे जो सब हुआ है इसके बारे में उसे कहता है उसे पूछ रहा होता है क्या तुम हैंग की इन्व मैंने स्टार्ट कर दिये और अगर तुम्हें कोई पकरना चाता है तो वह मैं ही हूँ, एक ना एक दिन कहीं ना कहीं तो मैं पकड़ लूंगा, जान और माई एक दुसरे को हेट करते हैं फिर भी एक दूसरे को हेल्प करते रहे थे, जिस तरह से फ्रेंड्स होते हैं, इसी तरह से इनकी रिलेशन्शिप होती है, अब हम देखते हैं कि हैंग के आनमी का फ्यूनरल चल रहा होता है, यहाँ बर और एक कईधी होता है, जिसका नाम होता है हिटमैन, यह भी हैंग के ल तुम्हें कुछ पता करना है, जो भी तुम्हें पता करना है, वो सब कुछ में तुम्हें बता सकता हो, तुम रात में मेरे घर में आ जाओ, उससे कहता है कि सब कुछ पता करने के बाद तुम्हें इस गाहो से निकल जाना पड़ेगा, हिटमैन को जॉन को जल्दी से में सब कुछ information available है Hank और Mike एक दूसरे की enemy है ये भी उसे पता है और वो Mike से मिलने के लिए आता है Hank जो है, ये बहुत ही influential है सब politicians वेगरा, ये सब इसकी मुठी में होते है अगर वो चाहे, तो Mike को फिर से वो promotion दिला सकता है वो Mike के पास आकर John को किसी भी चीज में अंदर डालने के लिए बोल रहा होता है Mike कहता है कि वो मेरा शिकार है उसे कोई भी हाथ नहीं लगा सकता उसे अगर कुछ करना होगा, तो मैं ही करूँगा Mike अब John को प्रोटेक कर रहा होता है रात में हम देखते है कि John जब Hitman से मिलने के लिए आता है तो Hitman और ये दोनों fight करने लग जाते है Hitman John को बहुत मारता है और उसे एक पोल से बंदा देता है Hitman उसे मारने के लिए कुछ टूल्स लेने के लिए जाता है John के पास एक लाइटर होता है ये लाइटर को घास में डाल देता है जिस हाउच से वो बंदा हुआ है ये लकडी का बना हुआ है आग लंगने से ये सब हाउच जलने लग जाता है जब Hitman घर के पास आता है तो घर में उसके सब कुछ चीज़े होती है उसके important documents होती है ये सब लेने के लिए वो अंदर जाता है जब ये अंदर जाता है तो John को help करने के लिए Jane महा जाती है उसे वो पोल से छुडवाती है और जब Hitman अंदर होता है तो उस पर सब लकडिया वगरा गिर जाती है वो जलकर वो ही मर जाता है जब Hank इस सब को देखता है तो उसे बहुत ही बुरा लगता है Jane John को लेकर अब गाव से बाहर जा रहे होती है Jane कहीं दिखने ही रही तो Hank Jane को call करता है Jane सब को सच-सच बता देती है कि उसके साथ John है Hank उसे जल्दी से घर आने के लिए कहता है जब Jane घर पर आधी है तो Hank के साथ उस होती है यहां में पता चलता है कि इन दोनों में संबंध है Hank उसे जोर से slap करता है उसे लगता है कि यह John से attracted है John injured था इसलिए वो सीटी को हस्पिटल में है हस्पिटल में विलेज को ओफिसर जो Hank के लिए काम करता है वो अब John को लेने के लिए आता है John को फिर से विलेज में लेकर जाने वाला है और उसके साथ वो कुछ भी कर सकते है इसलिए John अब Mike को कॉल लगा देता है वो Mike को as a lawyer प्रिटेंड करने के लिए कहता है Mike भी प्रिटेंड करता है विलेज में आने के बाद Hank इससे बात करता है वो उसकी मदर कहा रहती है इसके बारे में उसे कहता है Hank Mike को सला देता है तुमारी मदर का जो फ्लैट है यह तुम जल्दी से बेश दो वरना वहाँ सेमेटरी आने वाली है यसे धमकी दे रहा होता है या उसने Hank का माना नहीं तो उसकी मदर को मार डालेगा Mike कहता है तुमसे डरता नहीं और यह वहाँ से चला जाता है नेकसिन में हम देखते है कि John के घर पर Mike होता है यह सब situation figure out कर रहा होता है तब है Hank का आदमी जो भोला है यह वहाँ मिलने के लिए आता है इसके सब friends मर चुके इसे डर लग रहा होता है कि John इसे भी मार देगा यह सब confusion करने लग जाता है यह कहता है कि Hank मुझे जो सब बताता था वही मैं करता था यह बताने बताने में कहे जाता है कि Hank जो है यह सब politician को पैसे देता है लोगों से जबर्दस्ति वो land buy गर लेता है उन्हें पूरे पैसे भी यह नहीं देता यह जो सब कैदी है जो Hank के साथ रह रहे है यह वही काम करते है लोगों को जाकर ढराना थमकाना और उनकी सब land ले लेना Hank पकड़ा ना जाए इसलिए सब politicians को पैसे दे कराता है माई का police commissioner है इसे भी वो पैसे देता है अब हम देखते है कि भोला जब इनसे बात कर रहा होता है तो Hank Donald में होता है सब बाते इनकी सुन रहा होता है नेक्स जे Hank भोले को बुलाता है उसे कहता है कि तुम मेरी सब को सुनते थे मैं जो सब तुम से कहता था वो भीना question कि तुम करते थे मैं कभी-कभी तुम मारता था पर तुम्हारा innocence preserve करने के लिए ही मैं करता था Hank और भोला ये दोने एक उची जगा पर होते है तो Hank वहाँ से उसे गिरा देता है दूसरे दिन John जब ये dead body देखता है तो Mike को call लगाता है वो कहता है कि अब वो बदला लेने वाला है अब सिर्फ आख के बदले आख ही होगा Mike उसे समझा रहा होता है पर ये समझता नहीं John गुसे में अब Hank के पास आजाता है Hank खाना खारा होता है Hank उसे कहता है तुम्हें मेरी स्टोरी जाननी है उसे बेटनी के लिए बोलता है अब हमें flashback में Hank Walter और जो कईदी है जब विलेज में आ गए थे तब क्या होगा था ये दिखाया जाता है जब ये सब यहां आ गए तो Walter influential था ही तो Walter के influence में इस गाओ के सब लोग आ गए Walter की वज़े से Hank और सब आत्मियों को सब वेजी खाना पड़ता था Hank को ये पसंद नहीं आता था Hank उसकी मर्जी के खिलाब जाकर कुछ भी खाकर आता था Walter ने जब इससे बात करने चाहिए तो Hank बोला कि जो सब लोगों के साथ हम रह रहे है ये सब devil है हम इसे change नहीं कर सकते है हमें इने खुश रखना पड़ेगा Walter को लगता है कि इन आदमियों को अभी भी हो change कर सकता है वो एक कैदी के बाद जाता है उसे कहता है कि किस तरह के आदमी तुम बनना चाहते हो ये कैदी इस चीज को समझता नहीं और जिस तरह से है उसी तरह से हो रहना चाहता है यानि कि Walter अब किसी को भी बदल नहीं पाएगा इसके बाद Hank लोगों के पास जाता है उनकि जो सब जमिने होती है ये जबरदस्ती हो ले लेता है ये जो सब illegal चीज़े हो करता है तो Walter का काम होता है कि लोगों को शान्द रख पाए और Walter ये सही से कर भी रहा होता है जब Hank जबरदस्ती से land ले रहा होता है तो Walter ये देख लेता है Walter अब इसे कुछ भी बोलता नहीं पर रात में वो Hank को मारने के लिए आता है Hank साउदान हो जाता है सब कईधी ये देख लेते है ये Walter का कहते है कि तुम हमसे कुछ भी डिफरेंट नहीं हो अब यही उनको जो स्टोरी बता रहा होता है ये स्टॉप कर देता है उसे बोलता है कि जोसब तुम्हारे फादर के साथ हुआ था ये सब में तुम्हें बताऊंगा पर आप में टायट हो तुम कल आना इसके बाद हम देखते है ये Mike जोसब इन्वेस्टिशन कर रहा होता है इस इन्वेस्टिशन में उसे बहुत सारे ट्रबल आता है हैंग के उपर जोसब फाइल से इनको जब वो एक्सेस कर रहा था तो इसका उसे एक्सेस नहीं मिला उपर से भी इसका प्रेशर बढ़ रहा है ये केस उसे छोड़ने के लिए सब उसे प्रेशराइस कर रहे है माई के केस छोड़ सकता है पर तभी उसे मिलने के लिए जेन आती है जेन आकर उसे कहती है कि क्या तुमें चर्च के बारे में पता है इस चर्च में इंसिडेंट हुआ था यहां में आगे बता चलेगा जोड़न जब घर पर होता है तो उसे भी मिलने जेन आती है उसे और भी चीज़ों के बारे में कहती है फ्लैश्बैक में हमें दिखाय जाता है कि वॉल्टर अपने सन यानि कि जोड़न को कॉल करता है जोड़न उसे कुछ भी बात नहीं करना चाता क्योंकि जॉन को छोड़ कर वॉल्टर चला गया था जॉन को देखने के लिए भी कभी वॉल्टर नहीं गया था जॉन और वॉल्टर में अच्छे एक रिलेशन्शिप नहीं थी पर फिर वें वॉल्टर उसके फादर थे जो सब वो कर रहा था अपने फादर के लिए कर रहा था वाल्टर ने जेन को help की थी जेन का जिन लोगों ने रेप किया था इन सब को उसने punish किया था जेन भी वाल्टर के साथ ही आ चुकी थी और उसे गाव में रहती थी एक रात जेन के बास हैंग आया हैंग ने उसे बोला कि अब वो वाल्टर को मारने वाला है उसे पुछता है कि पुरा गाव मेरे साइड परे पर फिर भी तुम क्यों वाल्टर के साइड परो जेन कहती है कि उसने मुझे बचाया है हैंग कहता है कि तुम्हें तो मैंने बचाया था जेन बोलती है कि तुमने तो सिर्फ रिवेंज लिया था एक्चुन में मुझे तो वाल्टर नहीं बचाया था हैंग फिर जेन को ब्लेकमेल करता है वो खेता है कि वाल्टर को मैं मार दूँगा पर तुम उसे बचा सकती हो हैंग अब जेन से रिलेशन्शिप रखने लग जाता है हैंग के जो सब आदमी है वो भी रात में जेन के पास आते है जॉन को भी ये सब सुनकर बुरा लगता है रात में हम देखते हैं कि जॉन और जिन ये दोनों हैंग के पास आ जाते हैंग ने उन्हें बुलवाया था अब जॉन को उसके फादर के साथ क्या हुआ है ये पदा जल सकता है जॉन के पास नाइफ होती है पर हैंक के पास गन होती है वो जॉन पर ये गन लगा रहा होता है तब पुलिस ओफिसर सब वहाँ आ जाते है माइक के पर प्रेशर होता है वहाँ नहीं जाए पर फिर वहाँ पोच जाता है मायक हैंक को कहता है कि तुम under arrest हो उससे ले कर जाना चाहता है पर हैंक कहता है तुम्हारे पास मेरे against कोई भी सबूत नहीं है मायक ने already सब गाओ पर छापा डाला होता है जहाँ भी हैंक के सब document से यहाँ वरोप भोच गया होता है हैंग की जहाँ डॉकुमेंट रखे हुए है वहाँ हैंग का पुलिस ओफिसर बोच जाता है तब केरोसीन वगेरा वहाँ डालता है और इसको आग लगा देता है दूसरे पुलिस ओफिसर इसे पकड़ लेते है पर यह अपने आपको भी आग लगा लेता है यह सब चीज जो हुई है यह माई को पता चलती है जो पुलिस ओफिसर मरा था यह हैंग का ही बेटा था हैंग यह देखकर हसने लग जाता है उसका बेटा मरा है इसका उसे कुछ भी गम नहीं होता इसके खिलाब कोई भी सबूत नहीं है इसके खुशी उसे होती है अब हैंग जॉन के फादर के साथ क्या हुआ था यसा उसे बताने लग जाता है वो जॉन को कहता है कि तुम्हें लगता है कि तुम्हारे फादर इनोसंट थे पर इसा कुछ भी नहीं था उन्होंने जज में जो सब लोग थे इन सब को मार डला था उन्होंने उन्हें पॉईजन कर दिया था तब ही जेन बात करने लग जाती है जेन कहती है कि जैसा हुआ था एसा तुम नहीं बता रहे हो रियालेटी कुछ अलग ही है जेन फिर बोलती है कि हम चर्च में गए थे पर वहाँ से जल से हम निकल गए थे हैंग जब हमें लेने के लिए आया तो हैंग के कान पर खून था हैंग के पास एक पैसो से भरा हुआ बैक भी था इसका मतलब है पैसो के लिए हैंग ने चर्च के सब लोग को मार दिया था वाल्टू को यह सब पता था पर वाल्टा को कुछ भी कर नहीं पाया जब वह हैंग को देखता था तो उसे गिल्टी महसूस होता था अब जेन हैंग से कहती है कि तुम्हें क्या लगता है तुम्हेरे सब जो डॉक्मेंट्स थे जो सब इलीगल एक्टिविटी थी यह सिर्फ उसी गोडाउन में थी उसके पास और भी कुछ डॉक्मेंट्स होते है जिससे हैंग को गिल्टी करार दिया आ जा सकता है हैंग के पास अब और कोई भी चाल नहीं हो थी वो सब को बाहर जाने के लिए कैता है वो कहता है कि वो ready होना चाता है इसके बाद सब बाहर चले जाते हैं और वो अपने आपको गोली मार लेता है अब कुछ समय गुजर चुका है जॉन अपने शहर में चला गया था और अपने फादर के गाव में वो फिर से आ रहा है वो फिर माइक को कॉल करता है माइक का भी आप प्रमोशन हो चुका होता है यह दोनों एक दूसरे को कॉंग्रेचुलेशन्स करते है माइक कहता है यह तुम भी अब ज़्यादा ट्रिबल में नहीं आये हो तुम्हें भी मुझे कॉंग्रेचुलेशन्स करना चाहिए इन दोनों में बहुत अच्छी दोस्ती अब हो चुकी होती है यह दोनों फिर से मिलने वाले होते है और डिनर करने वाले होते है अब मैं दीखता है कि जॉन जब गाव में पहुचता है यहां हम देखते है कि जेन अब गाव की चीफ हो चुकी है हैंक की जगा उसने ले ली है अब जॉन को फोन कॉल याद आता है उसके फादर मर चुके है तो इसका फोन कॉल जेन नहीं किया था जेन ने उसे बताया है कि उसके फादर मरे थे वो natural death से मरे थे actual में Jane को ही actual में Jane को हैंक से बदला लेना था इसी वज़े से उसने John को call किया था उसे पता था कि John को लगेगा उसके father की death नहीं थी तो वो murder था इसी वज़े से वो investigation करेगा और हैंक hurt होई जाएगा जैसा उसका plan था ऐसा ही हुआ है अब Jane इस गाव की chief बन चुकिया उसे अच्छी सी position में मिल चुकिया और उसने revenge भी ले लिया है अगर हम इस movie में देखे तो Walter एक बहुत अच्छा आदमी था वो सब चीजे अच्छे से करना जाता था पर हैंक को हमेशा से लालश था उसने Walter को manipulate किया और अपने काम के लिए उसे use कर लिया Walter कभी भी उसे बदला नहीं ले पाया Jane कभी फायदा हैंक ने उठाया था Jane अभी भी यंग थी वो कुछ ना कुछ तो करी सकती थी इसलिए उसने सब कुछ प्लान किया Jane के प्लान में John manipulate होता रहा और हैंग से उसने बदला ले लिया हमने मूवी में देखा है कि Walter को एक sense of justice था कुछ भी गलत उसे पसंद नहीं था उसी तरह से sense of justice Jane के पास है Walter जो सब चाहता था कि अच्छी तरह के से लोगों को guide किया जाए अच्छी तरह के से वो एक जगा पर रह सके यही सपना उसका आप Jane complete कर रही है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like और comment जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारी moves लेकर रहता हूँ तो प्लीज इस channel के subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलिएगा हम वे से मिलेंगे और एक नमूवी के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये